नमस्कार दोस्तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारी चैनल को सब्स्क्राइब करें, इस घंटी के आइकन को दबाएं, All Select करें, हमारी सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो मेरे चानल में आपका फिर्स एक बार स्वागत है और दोस्त जैसी के आप सभी को पता हुआ कि M.I.UA का अपडेट है कुछ डिवस में मिलना स्टाट हुच चुका है और दोस्त M.I.UA L1 का अपडेट मिलने के बाद कापी सारी लोगों के मुझे एक ही कमेंट्स आते है कि App Drawer का जो फीचर से Home Screen के अंदर मिसिंग है लेकिन दोस्त आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा शाओमी के किसी भी डिवस में बस दोस्त टेप करने के बाद आप तुरत अपने फोन के अंदर App Drawer का फीचर यह अपर इनेबल कर सकते है अगर आप इन्ट्रेस्टेड हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लासक जरूर देखते रही है और अभी तक हमारी चानल का सब्सक्राब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राब भी कर लिजे तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्ता MIUI 11 का अपडेट का पिस तरे डियोस में मिल चुका है लेकिन अपड्रोर के जो फीचर से सभी डियोस में मिसिंग है तो दोस्ता अगर आपके पास Redmi Note 7, Redmi Note 7S, या फिर Note 7 Pro या फिर Xiaomi का कौन सभी डियोस हो फिर भी आप अपने डियोस के अंदर MIUI 11 का अपने इस्टॉल करेंगे बाद Home Screen के अंदर या पर AppDraw का फीचर से इस्टॉल कर सकते हैं तो दोस्ता आपको कुछ जादी आपर स्टेप करना नहीं बस आपको यापर दो स्टेप करना है आप्लिकेशन का उपन करने नहीं घुटी आपको इस्टॉल करने बाद ये इस्टॉल करने बाद आपको सिर्फ अपर क्लिक करने आपको सर्च भॉक्स नहीं है एक्टिविटी लॉंचर तो एक्टिविटी लॉंचर के स्पेलिंग भी देशाते हैं जादा कुछ यह पर लंबा साइज नहीं है लगब कुछ KB के आसवास उसका साइज है तो सिंप्ली इस्टार करें बाद आपको इसको अप्लिकेशन को उपन कर देना है अगर आपके फो में इस तरह से आपको मिल जाएगा सिस्टीम लॉंचर तो सिंपली अपर सिस्टीम लॉंचर पर क्लिक कर देना है तो सिस्टीम लॉंचर पर क्लिक करने बाद आपको कापी सरे ओप्शन देखने को मल जाएगे निचे की तरफ से लिगें आपको सेकंड नमर पर क्लिक कर दे देखने को मल जाएगा तो simply home screen के option पर आपको क्लिक कर देना है and home screen पर क्लिक करें बाइद आपको option देखने को मल जाएगा home screen पर use app drawer and regular mode तो दोस्त आप यहां से यह पर home screen के launcher मतलब कि app drawer या फिर standard mode या पर change कर सकते है अगर आपको app drawer का mode चाहिए तो आपको app drawer पर क्लिक करेंगे तो simply अपने phones के अंदर app drawer का feature से इनेबल हो जाएगा तो दोस्ते इस तरह सब देखने किसी भी phones के अंदर मतलब भी Xiaomi के किसी भी phones के अंदर app drawer इनेबल कर सकते after MIUI 11.0.250 या फिर MIUI 11 के बाद किसी भी update के बाद ये इस तरह से app drawer इनेबल कर सकते है इसके बाद दोस्ता अगर आपको वापस जाना है मतलब भी standard mode पर वापस जाना है तो simply जो shortcut से home screen का simply उस home screen के standard mode पर अपर क्लिक कर देना है इस तरह से home screen open कर लिजे home screen open करने बाद standard mode को select कर लिजे तो जेस तरह से बाद देखते है फिर्स आपके आपर standard mode देखने को मल जाएगा